नमस्कार दोस्तों। दोस्तों हम देख रहे थे रीट लेवल फ़र्स्ट एवं लेवल सेकंड के लिए हिंदी व्याकरण और उसकी शिक्षण विधियाँ। आज हमारी क्लास रहेगी, वो रहेगी समास की, और समास के इसके अंदर सत्तर महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, और जो भी प्रश्न है उसकी व्याख्या आपके सामने की जाएगी, क्योंकि कोई सा भी प्रश्न होता है उसके अंदर जो शब्द आपको दिया जाएगा उसके अंदर समास है तो वो है कैसे, ये भी आपको पता होना चाहिए दोस्तों। इसलिए अंत तक मेरे साथ आप सभी साथी बने रहे। वीडियो को लाइक, शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलते हैं दोस्तों आज की इस क्लास की ओर। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, कहां चले तुम राम नाम का पीताम्बर तन पर डाले। रेखांकित पद, रेखांकित पद है आपके यहां पर, पीताम्बर तन पर डाले। ये पीताम्बर आगे तन है, ये तन अलग है दोस्तों। आया हुआ प्रश्न है, फर्स्ट ग्रेड एग्जाम के अंदर ये क्वेश्चन आ चुका है, सेकंड ग्रेड में है, इसी रिलेटेड क्वेश्चन है, इस प्रकार से पूछा जा चुका है। अब जो यहाँ पर पीताम्बर दिया गया है इसके अंदर आपको पूछा गया है समास दोस्तों। तो चलिए मित्रों सबसे पहले हम बात करें कि जो पीताम्बर है इसका अर्थ क्या होता है। पीताम्बर का अर्थ पीले वस्त्र, पीले वस्त्र धारण करने वाला। तो कौन सा समास हो गया? पीले वस्त्र धारण करने वाला। यहां पर आपका रहेगा कर्मधारय समास, ऑप्शन ब सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट है कि इस विकल्प में सही समास विग्रह नहीं हुआ है। कौन से विकल्प के अंदर सही समास विग्रह नहीं हुआ? देखिए यहां पे दिया है कवि शिरोमणि, इसका समास विग्रह है कवियों में शिरोमणि। क्या सही है मित्रों? ये तो सही है। दूसरा है अहिर्निश, अहि अहन और निशा, क्या ये सही है? ये भी सही है, दोनों के दोनों सही है आपके। चलिए तीसरे में क्षणमाथुर, क्षण भर में समास होने वाला, क्षण भर में समाप्त होने वाला, क्या सही है मित्रों ये? नहीं दोस्तों। क्षणमाथुर का समास विग्रह होता है छह है माताएं जिसकी। क्षणमाथुर का विग्रह क्या होगा? छह है माताएं जिसकी, ये होता है इसका समास विग्रह, ये समास विग्रह है इसकी। तो देखिए यहां पे आपका ऑप्शन है सही रहेगा। ऊंट गाड़ी, ऊंट से चलने वाली गाड़ी, ये सही है। नेक्स्ट में चलिए, किस विकल्प में अव्ययी भाव समास है? किस विकल्प के अंदर है अव्ययी भाव समास? हरिहर, उटपटांग, दालचीनी और कृताकृत्य। पूछा है आपको यहां पे कि अव्ययी भाव समास किसमें? हरिहर में नहीं है, उटपटांग में नहीं, दालचीनी में नहीं, कृताकृत्य के अंदर अव्ययी भाव समास है दोस्तों। इंपॉर्टेंट दोस्तों, कृता कृत्य इसके अंदर अव्ययी भाव समास है। ऑप्शन है यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार है, किस विकल्प में अव्ययी भाव समास नहीं है?
लाजवाब, यथाशक्ति, आमरण, मनमाना। लाइक और कमेंट करते रहिए जल्दी से दोस्तों। यहाँ पे अव्ययीभाव समास किसमें नहीं है दोस्तों? देखिए यहाँ पे देखिए लाजवाब, यथाशक्ति और आमरण तीनों के अंदर यहाँ पे देखिए ला, यथा, आ, आपको उपसर्ग के रूप में अव्यय मिल रहा है, जबकि मनमाना, मनमाना के अंदर समास है आपका कौन सा? तत्पुरुष समास है दोस्तों। कौन सा है? तत्पुरुष समास। तो द ऑप्शन यहाँ पे आपका सही रहेगा मित्रों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पांच है आपका, भूल चूक में कौन सा समास है? बताना है आपको यहां पर कि भूल चूक के अंदर समास कौन सा है। तो देखिए भूल चूक, भूल और चूक, भूल और चूक, और का प्रयोग किसमें होता है? द्वंद्व के अंदर। तो द्वंद्व समास, ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, द्वंद्व समास में दोनों पदों में किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? अल्प विराम, विराम, अर्धविराम या योजक। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। द ऑप्शन आपका सही रहेगा। द्वंद्व समास में दोनों पदों के बीच और, तथा, या आदि जो योजक चिन्ह होते हैं इनका प्रयोग हम करते हैं। आगे चलिए सात नंबर है, उन्तावनत, उन्तावनत में कौन सा समास है? बहुत सिंपल सा उदाहरण है ये। देखिए इसका समास विग्रह करें तो उन्नत या अवनत, उन्नत या अवनत होगा। तो कौन सा समास? या आ रहा योजक चिन्ह, तो कौन सा हो गया? द्वंद्व समास हो गया। सही ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, नतोनत में समास है, कौन सा समास है दोस्तों? विग्रह कीजिए, नत या उन्नत, यह होगा इसका समास विग्रह, नत या उन्नत। तो बताइए कौन सा समास है यहां पर? द्वंद्व समास है। ऑप्शन से यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, दाल भात में कौन सा समास है? दाल भात। मित्रों आज थोड़ा सा गले के अंदर दिक्कत है, इस वजह से बोलने में तकलीफ हो रही है, लेकिन फिर भी क्लास है जारी रहेगी। दाल भात में कौन सा समास है बताइए। देखिए दाल और भात अलग अलग करें, इसको विग्रह करें, समास विग्रह, तो दाल और भात होगा, तो कौन सा समास होगा? द्वंद्व समास होगा। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, द्वंद्व समास का उदाहरण नहीं है। घर घर कपड़े लत्ते, राग विराग, पान तंबाकू। घर घर, घर घर के अंदर क्या द्वंद्व समास है दोस्तों? नहीं है, घर घर में नहीं है। घर और घर थोड़ा होता है, तो ऑप्शन ए, बाकी तीनों के अंदर आपके द्वंद्व समास है। आगे चलिए ग्यारह नंबर है, किस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? दोनों पद, दोनों पद आपके द्वंद्व में होते हैं। ब ऑप्शन, द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। आगे चलिए, ऐसे क्वेश्चन है मित्रों जो आपको सिंपल लगेंगे लेकिन एग्जाम में बहुत काम में आएंगे। द्वंद्व समास के कितने उपबोध उपभेद होते हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए।
मित्रों देखिए, द्वंद्व समास के तीन भेद होते हैं, उपभेद होते हैं। पहला होता है वो कौन सा है आपका? इतरेतर। कौन सा है? इतरेतर द्वंद्व। अब इसमें क्या होता है, सुन लेना मित्रों, इतरेतर द्वंद्व, इसमें दोनों पद और जो योजक चिन्ह है ना, और योजक चिन्ह, और योजक चिन्ह से जुड़ते हैं, जैसे राम और कृष्ण, सीता और गीता, रात और दिन, इस प्रकार। दूसरा इसका जो प्रकार है वो होगा वैकल्पिक द्वंद्व। कौन सा होगा? वैकल्पिक द्वंद्व। वैकल्पिक द्वंद्व में देखिए यहां पर योजक चिन्ह के अंदर या अथवा से दोनों जुड़ते हैं, या या अथवा से, या या अथवा से, जैसे ऊंचा नीचा, तो ऊंचा या नीचा दोस्तों, इस प्रकार। और तीसरा इसका जो उपभेद होता है वो होता है समाहार द्वंद्व। कौन सा है? समाहार द्वंद्व। अब इसके अंदर क्या होता है मित्रों, जिनसे द्वंद्व में उसके समूह का बोध हो उसके अंदर समाहार द्वंद्व होता है। अब जैसे आपके सामने आ जाए चाय पानी, तो चाय और पानी थोड़ी करेंगे आप, आप करेंगे चाय पानी आदि, तो एक समूह का बोध हो रहा है ना, चाय पानी आदि का, तो वहां पर होता है आपके समूह का बोध हो जहां पर, वहां पर होता है समाहार द्वंद्व। ये होते हैं द्वंद्व के तीन भेद दोस्तों, तो ऑप्शन बी सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन तेरह में, संधि व समास में मुख्य रूप से क्या अंतर है जो होता है। देखिए संधि में वर्णों का संक्षिप्तीकरण होता है, जबकि समास में शब्दों का संक्षिप्तीकरण होता है। संधि में हम वर्णों को मिलाते हैं और समास के अंदर हम शब्दों को मिलाते हैं दोस्तों, तो द ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, इनमें से किस समास में पहला पद प्रधान होता है? पहला पद प्रधान किसमें होता है वो बताना है। चार है, द्वंद्व सॉरी तत्पुरुष, द्वंद्व, द्विगु और कर्मधारय। पहला पद प्रधान, पहला पद प्रधान, एक तो आपके मित्रों याद रखना अव्ययी भाव ऑप्शन में नहीं दिया, अव्ययी भाव के अंदर ही पहला पद प्रधान होता है, और दूसरा आपका होता है द्विगु के अंदर, किसका? द्विगु के अंदर, तो स ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, चारपाई में कौन सा समास है मित्रों? चारपाई। अब यहां पे देखिए मित्रों, ध्यान से आप देखिए, अगर पहला पद है, दो पद मिलते हैं आपको, पहला पद किसी संख्या का आपको बोध कराए तो वहां पर कौन सा होगा? हमेशा द्विगु समास होगा। तो यहां पे देखिए चारपाई में द्विगु समास होगा, जिस समास में पूर्व पद, और कभी-कभी ऐसा भी मौका आएगा जब उत्तर पद भी आपको क्या कराएगा, संख्या का बोध कराएगा दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों यहां पर पूर्व पद ही क्या होता है, प्रधान होता है। आगे चलिए नेक्स्ट के अंदर, द्विवेद में समास है।
बताइए मित्रों, यहाँ पे तो सिंपल सा उदाहरण है, ये तो आराम से देखते ही आप बता सकते हैं। द्विवेद, दो वेदों का समूह है, दो वेदों का समूह है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम द्विवेद लिखते हैं, ये द्विवेद लिखा तो ये पहला पद उठाइए, इसका पहला पद उठाया, क्या संख्यावाची है मित्रों? है, तो कौन सा होगा? द्विगु समास होगा, ऑप्शन एस सही रहेगा। अरे विग्रह बताइए मित्रों, सभी साथी विग्रह बताइए, द्विवेद का विग्रह क्या होगा? दो वेदों का समाहार दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट आ गया आपके त्रिवेद। त्रिवेद में आपको पता है वही त्रि आ गया तो द्विगु समास होगा, लेकिन कमेंट आपको करना है त्रिवेद में समास कौन सा है, त्रिवेद के, त्रिवेद का समास विग्रह क्या होगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए दोस्तों। तीन वेदों का समूह या समाहार, यह होगा इसका समास विग्रह। आगे चलिए नेक्स्ट में, चौकड़ी में समास है, चौकड़ी के अंदर कौन सा समास है मित्रों, बताइए जल्दी। चौकड़ी का समास कौन सा समास? सिंपल सा है ये तो, कौन सा? चो, यानी एक संख्यावाची आ रहा है, द्विगु होगा। इंपॉर्टेंट बात आएगी कि आपको पूछ ले चौकड़ी का समास विग्रह बताइए, चौकड़ी का समास विग्रह क्या होगा? चार कड़ी, चार कड़ियों का समूह है चौकड़ी, यानी चार कड़ियों का समूह है मित्रों, यह होगा इसका समास विग्रह। आगे चलिए नेक्स्ट में, पंचवटी में समास कौन सा होगा? पंच आ गया है, मतलब कौन सा है? द्विगु समास है, सभी को पता है पंचवटी। लेकिन बात कर लेते हैं पंचवटी के समास विग्रह की, बताइए। पांच वटु का समाहार है, पांच वटु का समाहार या पांच वटु का समूह है, यह होगा इसका समास विग्रह दोस्तों। आगे चलिए बीस नंबर है, षटदर्शन में समास होगा। बात कर रहे हैं यहां पे षटदर्शन के अंदर, तो संख्यावाची है कौन सा होगा? द्विगु समास होगा। षट दर्शन विग्रह कीजिए, विग्रह बताइए दोस्तों। षट दर्शनों के समूह वाला, षट दर्शनों के समूह वाला दोस्तों। जैसे इसी प्रकार छह माही आता है, छकड़ी आता है, एक इंपॉर्टेंट मित्रों, ये बहुत इंपॉर्टेंट रह सकता है आपके रीट में। छकड़ी का समास विग्रह कीजिए, छह कड़ी के समूह वाला दोस्तों। आगे चलिए नेक्स्ट है, सप्तऋषि में कौन सा समास है बताइए मित्रों। सप्त, तो संख्यावाची कौन सा होगा? द्विगु समास होगा। सप्तऋषि, सात ऋषियों के समूह को। आगे चलिए, अष्टाध्यायी में समास है, अष्ट संख्यावाची है, द्विगु समास होगा। अष्टाध्यायी, अष्ट अध्यायों का समूह है।
अटखेली आठ खेलू का समूह है। अष्ट धातु आठ धातुओं का समूह है। अष्टांग अष्ट अंगों का समूह है। इस प्रकार आगे चलिए नेक्स्ट है नवरात्रि में समास। नव आ गया, संख्यावाची आ गया तो द्विगु होगा। बात कर लेते हैं समास विग्रह की। नवरात्रि नौ रात्रियों का समूह है। नौ से नौ निधि बनता है, नौ निधियों का समूह है। नवरत्न नौ रत्नों का समूह है। नवलखा नौ लाख के समूह है, नौ लाख का समूह नवलखा। आगे चलिए नेक्स्ट है आपका चौबीस। छब्बीस में समास है। छब्बीस के अंदर कौन सा समास है मित्रों? यह बहुत इंपॉर्टेंट आया है। यहां पर छब्बीस संख्यावाची पूरा का पूरा पद है। यहां पर क्या होता है? छह और बीस, छह और बीस इसका क्या होगा मित्रों? समास विग्रह होगा। तो कौन सा हो गया? द्वंद्व समास हो गया। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, तत्पुरुष समास है। तत्पुरुष समास में क्या होता है? प्रथम पद प्रधान नहीं, उत्तर पद प्रधान तत्पुरुष समास के अंदर मिलेगा दोस्तों आपको। तो सही कौन सा रहेगा यहाँ पे? ऑप्शन ए सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? यहां से मैं तत्पुरुष समास के सभी भेद आपको बताऊंगा दोस्तों। चलिए मित्रों बात करते हैं तत्पुरुष समास के भेदों की, तो छह भेद होते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं कर्म तत्पुरुष समास की ओर। कर्म, कर्म का चिन्ह क्या होगा? कर्म का चिन्ह होगा को दोस्तों। अब देखिए जिन समासों में आपको को है, इसका जैसे यश प्राप्त है, यश को प्राप्त, अगर समास विग्रह करते हैं तो लुप्त के रूप में को है आपका, वो लुप्त होता है या वो वापस समास विग्रह में आता है, तो वहां पर आपका कर्म तत्पुरुष समास होगा। दूसरा भेद है करण तत्पुरुष। करण का चिन्ह क्या होता है मित्रों? से या के द्वारा, ये होता है करण का चिन्ह, से या के द्वारा दोस्तों। अब देखिए प्रेम युक्त, प्रेम से युक्त, यहां पर कौन सा है? करण तत्पुरुष समास है। तो यहां पे चिन्ह लुप्त कौन सा हो रहा है? से या के द्वारा, जहां पर चिन्ह लुप्त हो वहां पर करण तत्पुरुष होता है। तीसरा है आपका संप्रदान। कौन सा है मित्रों? संप्रदान तत्पुरुष है। संप्रदान तत्पुरुष कारक, यहां पर इसका चिन्ह क्या होता है? के लिए। क्या होता है मित्रों? के लिए इसका चिन्ह होता है। जैसे देश प्रेम, देश के लिए प्रेम, तो जहां पर के लिए चिन्ह लुप्त हो वहां पर आपका संप्रदान तत्पुरुष होगा। इसके अगला आता है अपादान तत्पुरुष। कौन सा है? अपादान तत्पुरुष मित्रों। अपादान तत्पुरुष की अगर हम बात करें तो इसका भी चिन्ह होता है से या के द्वारा। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ पर अलग होने का भाव होगा। क्या होगा? अलग होने का भाव होगा। जैसे बेमुक्त, बे से मुक्त, यानी बे से अलग हो रहा है। रोग मुक्त, रोग से मुक्त, यानी रोग से वो क्या हो रहा है? अलग। तो वहाँ पर कौन सा होगा आपका? अपादान तत्पुरुष समास होगा। नेक्स्ट आता है संबंध तत्पुरुष। कौन सा है मित्रों? संबंध। और संबंध के चिन्ह क्या होंगे? का, के, की। का, के, की, ये चिन्ह होंगे। अब यहाँ पे संबंध तत्पुरुष की हम बात करें, कैसे? जैसे मतदाता, मत का दाता, तो चिन्ह क्या आ रहा है? मत का, का आ रहा है, तो यहाँ पे संबंध तत्पुरुष है। एक और बच गया, एक बचा कौन सा है आपका? अधिकरण। कौन सा बचा है? यहाँ पे लिख देता हूं अधिकरण मित्रों। अधिकरण के अगर हम चिन्ह की बात करते हैं तो अधिकरण का चिन्ह क्या होगा? मे, पे, पर, मे, पे, पर, ये तीन चिन्ह है इसके। अब देखिए एक उदाहरण दूं, दानवीर, दान में वीर। यहाँ पे दानवीर का समास विग्रह अगर हम करते हैं तो दान में वीर होता है मित्रों, दान में वीर। तो यह है तत्पुरुष समास के छह भेद दोस्तों। आगे चलिए, 27 नंबर है, ग्रहागत में समास है। ग्रहागत के अंदर समास कौन सा है मित्रों? ग्रहागत इंपॉर्टेंट चीज है, ग्रह को आगत, विग्रह कर लो मित्रों पहले, ग्रह को आगत, तो बताइए को किसका चिन्ह है? कर्म का है। तो ये देखिए ए ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 है, तुलसीकृत में समास है। सबसे पहले इसका विग्रह कीजिए मित्रों, तुलसीकृत, तुलसीकृत का विग्रह क्या होगा? तुलसी के द्वारा कृत या रचित, तुलसी के द्वारा रचित या तुलसी के द्वारा कृत, तुलसी के द्वारा कृत। अब यहाँ पे देखो क्या आ रहा है, के द्वारा। अब के द्वारा किसका होता है? करण तत्पुरुष का चिन्ह होता है। वह ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 29 है, रसोई घर का समास विग्रह क्या होता है? रसोई घर विग्रह कीजिए, रसोई घर का विग्रह क्या होगा? रसोई के लिए घर, रसोई के लिए घर। तो अब यहाँ पे देखिए के लिए आ रहा है, के लिए किसका होगा? यहाँ पे आपको पूछा क्या है, सिर्फ विग्रह ही पूछा है, तो रसोई के लिए घर, ऑप्शन ए सही रहेगा। बात करें यहाँ पर समास की तो संप्रदान समास होगा, संप्रदान तत्पुरुष समास यहाँ पर होगा। आगे चलिए, बेबीत का समास विग्रह क्या होगा? बात हो रही है बेबीत की, बेबीत का समास विग्रह क्या होगा? देखिए यहाँ पर बे से बीत, बे से बीत, बेबीत का होगा बे से बीत। अब यहाँ पे समास कौन सा है?
यहां पर बेस से बीत यानी बेस से अलग हो रहा है, मतलब अपादान, अपादान समास है यहां पर। अब बेस से बीत ऑप्शन बी सही रहेगा। आगे चलिए, बेमुक्त में समास सेम ही है बेबीत या बेमुक्त। चलिए बताइए बेमुक्त में कौन सा समास है? बे से मुक्त क्या है? बे से मुक्त दोस्तों, तो कौन सा समास है? कौन सा समास है? अपादान है, मुक्त अलग हो रहा है यहां पे। आगे चलिए क्वेश्चन बत्तीस है, सूर्योदय में कौन सा समास होगा? सूर्योदय, सूर्योदय। अब देखिए सूर्योदय का समास विग्रह कीजिए, सूर्य का उदय, सूर्य का उदय, तो यहां पे का की के ये संबंध दर्शाते हैं, तो कौन सा है? संबंध तत्पुरुष है मित्रों, ऑप्शन द आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तैतीस है, पुरुषोत्तम में कौन सा समास है? पुरुषोत्तम में, पुरुषोत्तम के अंदर कौन सा समास है दोस्तों? विग्रह करें तो पुरुषों में उत्तम, पुरुषों में उत्तम दोस्तों। अब आप खुद बताइए पुरुषों में उत्तम इसका विग्रह हुआ है, में पे पर किसके होते हैं? अधिकरण के चिन्ह होते हैं, तो अधिकरण तत्पुरुष होगा यहाँ पे। आगे चलिए चौंतीस नंबर है, रेलगाड़ी का सही समास विग्रह कीजिए। बात हो रही है रेलगाड़ी की, तो देखिए रेलगाड़ी का विग्रह, रेल पर चलने वाली गाड़ी, इंपॉर्टेंट चीज, रेल पर चलने वाली गाड़ी दोस्तों, तो यहां पर कौन सा है? रेल पर चलने वाली गाड़ी, वो है ऑप्शन आपका तत्पुरुष समास है। यहां पे कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है दोस्तों, लुप्त पद तत्पुरुष समास होता है। आगे चलिए नेक्स्ट के अंदर, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट और किस विकल्प में कर्म तत्पुरुष समास है? कर्म तत्पुरुष समास किसमें है आपको बताना है मित्रों। तो बताइए मित्रों, मनोहर, मंचा, देश प्रेम, नेत्रहीन। यहां पे देखिए पहला है मनोहर, मन को हरने वाला, मनोहर का है मन को हरने वाला, मन को हरने वाला, तो क्या इसके अंदर कर्म का कोई तो होता है ना चिन्ह, तो यहां पे मनोहर के अंदर कौन सा है? कर्म तत्पुरुष है दोस्तों। आगे चलते हैं, नेक्स्ट है कि इस विकल्प में कर्ण तत्पुरुष समास है। कर्ण, कर्ण तत्पुरुष समास, कर्ण का चिन्ह से आना चाहिए। तो देखिए पहला है प्रेमाकुल, प्रेम से आकुल, क्या होगा इसका? प्रेम से आकुल। तो ये देखिए कर्ण का, कर्ता ने कर्म को कर्ण से आ गया ना, तो ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, प्राश्रित में कौन सा समास है? प्राश्रित के अंदर कौन सा समास है मित्रों? देखिए प्राश्रित यानी पर पर आश्रित, प्राश्रित का विग्रह करो मित्रों, पर पर आश्रित, यहां पर मैं पे पर, मैं पे पर, पर किसमें आते हैं ये? ये आते हैं आपके अधिकरण में, तो अधिकरण तत्पुरुष समास होगा यहां प्राश्रित में। आगे चलिए नेक्स्ट है कि इस विकल्प में न तत्पुरुष समास नहीं है। मित्रों आपको बताऊं मैं कि जो तत्पुरुष के मुख्य भेद हमने पढ़े हैं ना पहले, करण तत्पुरुष, संप्रदान, अपादान, इनके अलावा अतिरिक्त समास के जो तत्पुरुष समास है उसके चार भेद होते हैं, अलुक तत्पुरुष, लुप्त पद तत्पुरुष, उपपद तत्पुरुष और नम तत्पुरुष समास। अब देखिए जो नम तत्पुरुष समास होता है इसके अंदर क्या होता है, निषेधात्मक उपसर्ग का प्रयोग होता है। जिस शब्द में आगे आपको न, ना आदि नकार वाले उपसर्ग मिले वहां पर नम तत्पुरुष होगा। अब देखिए अनेक, अनाथ, अनर्थ, मनसीज, यहां पे आपको पूछा क्या है, नम तत्पुरुष है किसमें नहीं, तो देखिए किसमें नहीं है मित्रों, किसमें नहीं है, मनसीज में। ऑप्शन दे आपका सही रहेगा। आगे चलिए, किस विकल्प में संप्रदान तत्पुरुष समास है? संप्रदान तत्पुरुष देखिए किसमें, रणवीर, जन्माद, कारागार, कामचोर। यहां पे देखिए रणवीर की अगर हम बात करें तो यहां पर तो संप्रदान नहीं है, अधिकरण है। कौन सा है? अधिकरण है मित्रों। दूसरा दिया है हमें जन्मांध, जन्मांध के अंदर करण है, जन्म से करण है। और बात करें यहाँ पे कामचोर की, तो कामचोर में होगा अपादान। कौन सा होगा? अपादान दोस्तों। बचा है कारागार, कारागार के अंदर क्या है आपका? संप्रदान है, तो स ऑप्शन सही रहेगा। आगे चलिए, कि इस विकल्प में अलुक तत्पुरुष समास नहीं है, जो चार भेद अलग बताए मैंने वो पूछा है अलुक। अब देखिए जिस पद में शब्द के बाद आपको कारक चिन्ह, संस्कृत धातु के विभक्तियां होती है उनका प्रयोग साथ में रहता हो, वहां पर आपको अलुक तत्पुरुष होगा। जैसे मनसीज है, सरसिज है, धनंजय है, वेनंचर है, मृत्युंजय है, खेचर है, उर्सिज है, यहां पर होता है अलुक तत्पुरुष समास। अब यहां पे पूछा अलुक तत्पुरुष समास किसमें नहीं है, तो देखिए यहां पे ठेकेदार, उटपटांग, मधुमक्खी, अनुपयोगी। अनुपयोगी, अनुपयोगी न उपयोगी हो गया, इसमें तो नम तत्पुरुष हो गया मित्रों, तो द ऑप्शन सही रहेगा। बाकी तीनों के अंदर अलुक तत्पुरुष समास है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, आवेदन पत्र में कौन सा समास होगा? आवेदन पत्र, आवेदन के लिए पत्र, इसका विग्रह क्या होगा? आवेदन के लिए पत्र, तो कौन सा होगा? संप्रदान तत्पुरुष होगा दोस्तों। आगे चलिए, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, कवि पुंगव में कौन सा समास है? कवि पुंगव के अंदर, कवि पुंगव का समास विग्रह होता है कवियों में पुंगव या कवियों में श्रेष्ठ। पुंगव का अर्थ होता है श्रेष्ठ, तो कवियों में श्रेष्ठ मतलब यहां पे कौन सा समास है? में, तो अधिकरण तत्पुरुष समास है यहां पे। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है कि इस विकल्प में संबंध तत्पुरुष समास नहीं है। संबंध तत्पुरुष समास किस विकल्प में नहीं है आपको बताना है मित्रों। कन्यादान, विद्यादान, मतदाता, कविराजा।
यहाँ पे मित्रों देखिए संबंध तत्पुरुष नहीं है कवि राजा के अंदर, अधिकरण है यहाँ पर, कवियों में राजा, कवियों में श्रेष्ठ, तो यहाँ पे द ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका किस विकल्प में अपादान तत्पुरुष है? अपादान तत्पुरुष किसमें? पहला है जन्मोत्तर, जन्मोत्तर, जन्मोत्तर के अंदर आपका अपादान है दोस्तों। युद्ध क्षेत्र के अंदर ए ऑप्शन सही है आपका, अपादान है जन्मोत्तर में। युद्ध क्षेत्र में संप्रदान हो गया, युद्ध क्षेत्र के अंदर संप्रदान, सिरफोड़ में कर्म हो गया और भस्मावृत के अंदर करण हो गया, तो ऑप्शन है सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 45 है, बिजली घर में कौन सा समास है? बिजली के लिए घर, बताइए कौन सा समास बन रहा है? संप्रदान तत्पुरुष समास बन रहा है। ऑप्शन आपका सही यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 46 है, हस्तलिखित का सही सामासिक विग्रह होगा। हस्तलिखित का, हस्त से लिखित सही समास विग्रह होगा, हस्त से लिखित दोस्तों। कर्म तत्पुरुष बन रहा है यहाँ पे, कौन सा? कर्म तत्पुरुष। नेक्स्ट आपका गुरु दक्षिणा का सही समास विग्रह कीजिए। गुरु दक्षिणा का होगा गुरु के लिए दक्षिणा, क्या होगा? गुरु के लिए दक्षिणा। अब बताओ समास कौन सा है? के लिए संप्रदान समास है यहाँ पे, संप्रदान तत्पुरुष समास। नेक्स्ट है कि इस विकल्प में गलत सामासिक विग्रह, गलत किसमें दिया गया है? यज्ञशाला यज्ञ की शाला सही है, वनवास वन में वास सही है, कला निपुण कला में निपुण सही है, स्वरचित स्वर की रचना, स्वर स्वरचित का हो, क्या होगा मित्रों? स्वर की रचना नहीं होगा, स्वयं के द्वारा रचित, स्वयं के द्वारा रचित ये होगा इसका विग्रह, स्वयं के द्वारा रचित दोस्तों। तो द ऑप्शन है सही रहेगा। आगे चलिए, पाठशाला का सही समास विग्रह क्या होगा? पाठशाला की बात करें तो पाठ के लिए शाला, ए ऑप्शन आपका सही है यहाँ पे, पाठ के लिए शाला, तो कौन सा है? संप्रदान तत्पुरुष समास है यहाँ पे। आगे चलिए 50 नंबर है, पवन चक्की का सही समास विग्रह। पवन चक्की, पवन से चलने वाले, पवन चक्की है जो हवा यानी पवन से चलती है, तो पवन से चलने वाली चक्की, पवन से चलने वाली चक्की, तो यहाँ पे कौन सा है? लुप्त पद तत्पुरुष है यहाँ पे, लुप्त पद तत्पुरुष समास है मित्रों यहाँ पे। ऑप्शन आपका द सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है कि समास में प्रथम पद विशेषण व उत्तर पद विशेष्य होता है। प्रथम पद विशेषण और उत्तर पद विशेष्य किसके अंदर होता है मित्रों? कर्मधारय समास की पहचान है ये। ब ऑप्शन आपका सही रहेगा। आगे चलिए नेक्स्ट है आपका कि समास में उत्तर पद प्रदान होता है।
उत्तर पद प्रधान किसमें होता है? कर्मधारय समास में ही होता है उत्तर पद प्रधान दोस्तों। नेक्स्ट आपका कि समास में एक उपमा, एक पद उपमान और दूसरा पद उपमेय होता है। एक पद उपमान व एक पद उपमेय ये होता है कर्मधारय के अंदर। ऑप्शन बी सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौपन है, नील कमल का सही समास विग्रह। नील कमल, नील कमल का सही समास विग्रह, नीला है जो कमल, नीला है जो कमल। अब बताइए यहाँ पे समास कर्मधारय कौन सा है मित्रों? कर्मधारय समास है यहाँ पे। ऑप्शन दस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, किस विकल्प में गलत समास विग्रह हुआ है? देखिए यहाँ पे सूक्ष्म काय, सूक्ष्म है जिसकी काया, सही है ये तो। दूसरा है सदाचारी, सत्य है जिसका आचार, सही है, व्यवहार या आचार, ये भी सही है। तीसरा है नरादम, नर है जो आदमी, ये गलत है दोस्तों। नरु में है जो अदम, नरु में है जो अदम, ये सही होगा। नरु में है जो अदम, नरु में है जो अदम दोस्तों, ये होगा इसका ऑप्शन से सही। दीनदयाल, जो दीनों पर दयालु है, ये भी सही है। आगे चलिए, ज्ञानलोक का सही समास विग्रह क्या होगा? ज्ञानलोक, ज्ञानलोक का सही समास विग्रह होगा ज्ञान रूपी लोक। ज्ञान लोक का होगा ज्ञान रूपी लोक। तो यहां पे देखिए ब समास की बात करें तो आपका कर्मधारय समास होगा यहां पे। आगे चलते हैं नेक्स्ट में, कापुरुष का समास विग्रह क्या होगा? बात कर रहे हैं यहां पे सत्तावन नंबर के अंदर कापुरुष का समास विग्रह। तो बताइए कापुरुष का समास विग्रह क्या होगा? कापुरुष, कायर है जो पुरुष, कायर है जो पुरुष, दे ऑप्शन। अब बताइए कापुरुष के अंदर समास कौन सा है? कर्मधारय समास है। कौन सा है? कर्मधारय समास। नेक्स्ट में चलते हैं, सूक्ष्म काय का समास विग्रह क्या होगा? अभी हमारे चार ऑप्शन जो विग्रह वाले थे उसमें आया था ये सूक्ष्म काय का, सूक्ष्म है जिसकी काया, सूक्ष्म है जिसकी काया, साथ में समास कौन सा बन रहा है यहाँ पे? कर्मधारय समास बन रहा है, कर्मधारय समास। ब ऑप्शन सही है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, नीलांबुज का सही समास विग्रह क्या होगा? नीलांबुज का सही समास विग्रह, नीला है जो अंबुज, नीला है जो अंबुज, कर्मधारय समास है, नीला है जो अंबुज या नील है जो अंबुज, ऑप्शन से सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन साठ है, अव्ययीभाव समास में पूर्व पद, अव्ययीभाव समास के अंदर पूर्व पूर्व जो पद होता है वो क्या होता है?
अविकारी शब्द यानी कोई अव्यय होता है, ऑप्शन द सही रहेगा। नेक्स्ट है आपका, किस विकल्प में अव्ययी भाव समास है? किसके अंदर है? नरकेसरी, प्रत्यक्ष, सुदर्शन, मंदबुद्धि। यहाँ पे देखिए आपका प्रत्यक्ष के अंदर अव्ययी भाव है। अव्ययी भाव के अंदर पहला पद अव्यय होता है, तो देखिए नर प्र, यहाँ पे देखिए ये लगा हुआ अव्यय, तो वह प्रत्यक्ष आपका क्या है? यहाँ पर अव्ययी भाव समास का उदाहरण है दोस्तों। आगे चलिए प्रत्यक्ष का, आगे चलिए नेक्स्ट है बासठ नंबर, इनमें से किस विकल्प में अव्ययी भाव समास है? लाभ हानि, तीव्र दृष्टि, बेखबर, प्रसंगानुकूल। अव्ययी भाव जिसमें आपको अव्यय दिखाई दे रहा है, किसमें दिखाई दे रहा है? बेखबर में, ऑप्शन से सही रहेगा। यहां पे लाभ हानि में कौन सा है? लाभ और हानि द्वंद्व हो गया, तीव्र दृष्टि क्रमधारय होगा और प्रसंगानुकूल समन तत्पुरुष होगा। आगे चलिए, वीणा पाणी में कौन सा समास है? वीणा पाणी के अंदर कौन सा समास है मित्रों? वीणा पाणी, वीणा है जिसके हाथ में, वीणा पाणी का समास विग्रह होता है, वीणा है जिसके हाथ में, वह कौन? मां सरस्वती। तो कौन सा हो गया? बहुव्रीहि समास हो गया दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पैंसठ में, चंद्रमौली में कौन सा समास है? चंद्रमौली, चंद्रमौली बताइए मित्रों इसके अंदर कौन सा समास है? चंद्र है मौली पर जिसके, चंद्र है मौली, मौली यानी मस्तिष्क, चंद्र है मस्तिष्क पर जिसके, किसके? शिव के, तो कौन सा? बहुव्रीहि समास है यहाँ पे। नेक्स्ट है, पीतांबर का सही बहुव्रीहि समास का विग्रह कौन सा है? बताइए पीतांबर का सही विग्रह समास का, सही बहुव्रीहि समास का विग्रह है वो कौन सा है मित्रों? पीत है अंबर जिसका, पीत है अंबर जिसका, पीत है अंबर जिसका, किसका? विष्णु का। वह ऑप्शन सही रहेगा। घनश्याम में कौन सा समास है? घनश्याम के अंदर कौन सा समास है मित्रों? घनश्याम, घन जैसा श्याम है वह, घन जैसा श्याम है जिसका, किसका? श्री कृष्ण का, तो कौन सा है? बहुव्रीहि समास है। वह ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, परमत में कौन सा समास है? बहुत अच्छा उदाहरण है, परमत में कौन सा समास है दोस्तों? अब देखिए परमत का विग्रह कीजिए, परमत का विग्रह होता है जो पहले ही मार दिया, पहले ही मार देता है वो, जो पहले ही मार देता है वो कौन मित्रों? कामदेव। कौन है? कामदेव। तो समास बहुव्रीहि हो गया आपका। क्वेश्चन नंबर 69 है कि इस विकल्प में सही समास विग्रह नहीं है।
किसमें नहीं है दोस्तों? कला निपुण, कला में निपुण सही है ये तो। ग्रामगत ग्राम को आया हुआ सही है। धर्मा धर्माधर्म, धर्म से अधर्म तक, धर्माधर्म का समास विग्रह क्या होता है? धर्म और अधर्म द्वंद्व समास है, ये गलत है आपका, धर्म और अधर्म होगा। लघुतर लघु है जो उत्तर। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, किस विकल्प में सही समास विग्रह नहीं हुआ है? देखिए क्रोधाग्नि, क्रोध के बाद अग्नि, नहीं गलत है, क्रोध रूपी अग्नि होगा, क्रोध रूपी अग्नि, यहां पे ए ऑप्शन आपका सही रहेगा। तो ये थे समास के सत्तर क्वेश्चन, हर क्वेश्चन के बारे में डिटेल से बताया और यही क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं एग्जामों में। सबसे पहले कमेंट करके बता दो कि ये क्लास आपको कैसी लगी। अगर अच्छी लगी है तो अपने साथियों तक शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और जो नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।